Hello dear friends, this is Devashish and I welcome you all to my channel Statistics Curiosity. Friends, आज हम सॉल्व करेंगे IIT JAM 2018 का स्टैटिस्टिकल इन्फ्रेंस सीरीज़ का मेथड ऑफ मोमेंट एस्टिमेटर पे बेस्ड एक numerical. Method of moments estimator based numericals कम आते हैं IIT JAM के एग्जाम में। आप देखिए एमएलई के तो कई क्वेश्चन आते हैं, इन्फ्रेंस के क्वेश्चन कई आते हैं, मैक्सिमम लाइकलीहुड एस्टिमेटर के क्वेश्चन कई आते हैं, मेथड ऑफ मोमेंट एस्टिमेटर के क्वेश्चन आते हैं पर कम। तो ये एक अच्छा क्वेश्चन है जिसको आज हम सॉल्व करेंगे, मेथड ऑफ मोमेंट एस्टिमेटर का है। तो पहले तो फटाफट से आप numerical देख लीजिए और फिर मैं स्क्रीन चेंज करूँगा तो फिर हम सॉल्व करके दिखाएंगे इसको। तो देखते हैं numerical क्या है। देखिए, let x one is equals to minus two, x two is equals to one and x three is equals to minus one. तीन ऑब्जर्वेशन है अपने पास, यानी कि सैंपल में तीन वैल्यूज़ हैं, ठीक है। Be the observed values of a random sample of size three from a discrete distribution with probability mass function. P M F दे रखी है, डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशन है, आपको पता ही है कंटिन्यूस होता तो पी डी एफ होती, डिस्क्रीट है तो पी एम एफ है। क्या दे रखी है प्रोबेबिलिटी फंक्शन, क्या दे रखा है, one upon two theta plus one दे रखा है। और एक्स की वैल्यूज़ क्या है, एक्स की वैल्यूज़ है minus theta comma minus theta plus one comma minus theta, इस तरीके से। अब इसको देखिए dot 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 zero dot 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 theta, इसे आप किस तरीके से सोचिए, इसे आप सोचिए इंटीजर का जो होता है ना, minus three minus two minus one zero one two three, इस तरीके से, मतलब बीच में ज़ीरो और दोनों तरफ इसमें ऑब्जर्वेशन बढ़ रहे हैं, लेफ्ट में नेगेटिव ऑब्जर्वेशन और राइट में पॉजिटिव। तो ये आपका एक्स की वैल्यूज़ दे रखी हैं और ये अब आपको प्रोबेबिलिटी दे रखी है एक्स की डिफरेंट, इन सभी एक्स की वैल्यूज़ पे प्रोबेबिलिटी फंक्शन क्या है, one upon two theta plus one है। याद रखिए ये डिस्क्रीट है। आगे where theta belongs to parametric space one two doesn't matter, positive values हैं, ओके। आगे देखिए, this is the unknown parameter, तो then the method of moment estimate of theta is, तो हमें क्या फाइंड करना है, हमें थीटा का method of moment estimate find करना है और वन टू थ्री फोर इन चार में से कोई एक ऑप्शन ठीक है, ठीक है। तो चलिए ये प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन देख लिया आपने, अब हम मेथड ऑफ मोमेंट एस्टिमेट इसका फाइंड करते हैं। हाँ तो फ्रेंड्स देखिए, पी, हमें पीएमएफ जो गिवन था numerical में, पीएमएफ अपने के पास गिवन था f x theta is equals to one upon two theta plus one, और एक्स की जो वैल्यूज़ थी वो थी minus theta comma theta plus one comma नहीं minus theta plus one up to zero up to theta. तो मैंने कहा था इसको मान लीजिए बीच में ज़ीरो है और इस तरह जैसे जैसे बीच में ज़ीरो, इस तरफ माइनस वन माइनस टू इस तरह से नंबर चल रहे हैं और इस तरफ वन टू इस तरह से नंबर चल रहे हैं। इस तरह से इसको आप दिमाग में रखिए, एक्स की वैल्यूज़ इस तरीके से हैं। और हमें थीटा का ऑब्वियसली पैरामीटर का method of moment estimator find करना है। तो देखिए मेथड ऑफ मोमेंट एस्टिमेटर जो होता है उसको फाइंड करने का तरीका ये है कि आप सैंपल मोमेंट को इक्वल रखते हैं किसके, सैंपल मोमेंट को आप इक्वल रखते हैं पॉपुलेशन मोमेंट के। इस तरीके से आप कह सकते हैं नॉर्मल और इजी लैंग्वेज में अगर आप समझें तो इजी लैंग्वेज में बिल्कुल समझने की जो बात यह है वो ये है कि आप summation X I upon N को सबसे पहले आप एक्सपेक्टेशन एक्स के इक्वल रख के देखेंगे। अगर इससे थीटा की वैल्यू मिल जाती है तो वही आंसर होगा, और अगर नहीं मिलती है तो आप, ये तो हो गया फर्स्ट ऑर्डर मोमेंट। अगर इससे नहीं मिलता है आंसर तो आप क्या करेंगे, summation X I square upon N is equals to expectation X square, इन इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो इस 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 इक्वेशन को सॉल्व करके आंसर मिल जाता है तो मिल जाएगा, और इससे नहीं मिलेगा तो इसे सॉल्व करेंगे, उससे फाइंड करेंगे थीटा की वैल्यू। ओके, तो देखिए, तो सबसे पहले basically method of moment estimator निकालने के लिए अपने पास सीधी सी बात आप समझ लीजिए, मेथड ऑफ मोमेंट एस्टिमेटर अगर आपको फाइंड करना है तो आपके पास expectation X, expectation X square, ये वैल्यूज़ आपके पास होनी चाहिए। अब भैया ये जो डिस्ट्रीब्यूशन है ये कोई ऐसा नोन तो है नहीं कि बाइनोमियल हो या यूनिफॉर्म हो तो हम सीधे बता दें कि इसका एक्सपेक्टेशन एक्स कितना होगा, इसका एक्सपेक्टेशन हमको फाइंड करना पड़ेगा। ओके, तो देखिए फटाफट से, तो x की वैल्यू डिस्क्रीट है तो एक तरफ x लिखूंगा और एक तरफ पी एक्स या एफ एक्स लिख लूँगा, कितना है। ओके, तो x की वैल्यूज़ आपके पास क्या है, आपके पास x की पहली वैल्यू है माइनस थीटा, अगली वैल्यू है आपके पास माइनस थीटा प्लस वन, इस तरीके से आपके पास dot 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 minus one, फिर जीरो, फिर ऑब्वियसली वन, फिर इस तरीके से जीरो वन, सबसे लास्ट में थीटा माइनस वन और उससे पहला वाला थीटा, यही तो वैल्यूज़ होंगी, मैंने बताया था। इस तरह zero minus one minus two इस तरीके से, और इस तरफ जीरो वन टू इस तरफ। ओके, ये और हर एक, हर एक्स की हर वैल्यू के लिए प्रोबेबिलिटी फंक्शन कितना है, one upon two theta plus one है। एक्स की हर वैल्यू के लिए प्रोबेबिलिटी फंक्शन कितना है, one upon two theta plus one है। तो माइनस थीटा का भी कितना है, one upon two theta plus one है। एक्स की हर वैल्यू के लिए one upon two theta plus one, one upon two theta plus one, सबके लिए कितना है, one upon two theta plus one है। अब ये देखिए कॉमन सा डेफिनेशन है, आप लोग जानते ही होंगे कि एक्सपेक्टेशन एक्स कैसे निकालते हैं हम। एक्सपेक्टेशन एक्स, तो एक्सपेक्टेशन एक्स निकालने का फॉर्मूला होता है summation X I multiply by probability of X I. तो summation X I multiply by probability of X I कितनी है अपनी, one upon two theta plus one है। और one upon two theta plus one बाहर आ जाएगा क्योंकि उसमें आई नहीं है, ठीक है, और सबमिशन के अंदर रह जाएगा एक्स आई। तो one upon two theta plus one समेशन एक्स आई मतलब एक्स की सारी, यही तो है एक्स आई, ये एक्स आई है, ये पी एक्स आई है, तो एक्स की सारी वैल्यूज़ का सम, सारी वैल्यूज़ का सम मतलब minus theta plus minus theta plus one plus इस तरीके से प्लस जीरो प्लस थीटा, सारी वैल्यूज़। अब यहाँ पे कॉमन सेंस ध्यान दीजिए, इस तरफ सारी नेगेटिव वैल्यूज़ हैं, इस तरफ सारी पॉजिटिव, तो जब इन सबको प्लस करोगे तो माइनस थीटा से प्लस थीटा कट जाएगा, माइनस थीटा प्लस वन से थीटा माइनस वन कट जाएगा, माइनस वन से प्लस वन सब कट जाएंगे, तो ये सब ये प्लस करके क्या आएगा, जीरो, तो जीरो इंटू this, तो एक्सपेक्टेशन एक्स तो क्या आ गया, जीरो। तो अब मैंने बताया था कि सबसे पहले हम expectation x is equals to summation x i upon n रखते हैं। एक्सपेक्टेशन एक्स आ रहा है जीरो, तो zero is equals to summation x i upon n रखेंगे तो कुछ तो आंसर तो मिलने से रहा, थीटा की वैल्यू तो आने से रही। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, हमें फाइंड करना पड़ेगा एक्सपेक्टेशन एक्स स्क्वायर, और उसे हम रखेंगे summation x i square upon n के इक्वल। ओके, क्योंकि एक्सपेक्टेशन एक्स की वैल्यू जीरो आ रही है, वरना यहीं से हो जाता सॉल्व। अब हम फाइंड करेंगे एक्सपेक्टेशन एक्स स्क्वायर, तो आप लोग जानते ही होंगे जहाँ तक है expectation x square. Expectation x square का फॉर्मूला होता है summation x i square into probability of x i. तो प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्स आई है आपकी one upon two theta plus one, तो one upon two theta plus one बाहर आ जाएगा। ओके, तो अंदर कितना रह जाएगा, अंदर रह जाएगा हर एक एक्स आई की वैल्यू का स्क्वायर। एक्स आई की वैल्यूज़ क्या थी, माइनस का थीटा, ये सब थी, तो माइनस के थीटा का स्क्वायर, माइनस के थीटा का स्क्वायर प्लस माइनस के थीटा प्लस वन का स्क्वायर प्लस माइनस के वन का स्क्वायर प्लस जीरो का स्क्वायर प्लस वन का वन का स्क्वायर प्लस इस तरीके से लास्ट में थीटा का स्क्वायर। सारी वैल्यूज़ का स्क्वायर करके प्लस कर देना है, ठीक है। तो सारी वैल्यूज़ का जब आप एक बार बताइए, अब मैं आपको बता रहा था कि बीच में जीरो है, इधर माइनस वन है, इधर माइनस टू है, इधर माइनस थ्री है, इस तरीके से इधर वन है, इधर टू है, इधर थ्री। तो जब आप स्क्वायर कर देंगे तो ये सब तो सेम हो जाएंगे ना, माइनस के वन का स्क्वायर हो चाहे प्लस के वन का स्क्वायर हो, एक ही बात है, एक ही बात है कि नहीं। तो भाई माइनस के वन का स्क्वायर भी प्लस का वन आएगा, वन के स्क्वायर के टू का स्क्वायर भी फोर आएगा और माइनस के टू का स्क्वायर भी फोर ही आएगा। तो जो नंबर आप इस तरफ लिख रहे हैं वही नंबर आपका इस तरफ हो जाएंगे स्क्वायर होकर। तो ये क्या हो जाएगा, तो भाई माइनस के थीटा का स्क्वायर और प्लस के थीटा का square, two into theta square. Okay, ऐसे ही माइनस के थीटा प्लस वन का स्क्वायर और उस तरफ थीटा प्लस वन का square, sorry theta minus one का स्क्वायर। तो इस तरीके से इधर माइनस के वन का स्क्वायर, उधर प्लस के वन का स्क्वायर, सब सेम है, सेम, सब सेम वैल्यू है, तो टू का मल्टीप्लाई हो जाएगा, सब डबल हो जाएंगी, तो टू का मल्टीप्लाई कर देते हैं बाहर।
और अंदर क्या आ जाएगा, अंदर आ जाएगा theta square plus theta minus one square plus last में वन स्क्वायर। ओके, क्या आ गया, theta square theta minus one square one square. ये सारी वैल्यूज़ जो थी ये सब पॉजिटिव वाली ही लिख दी मैंने, ठीक है, क्योंकि स्क्वायर हो गया तो सब पॉजिटिव हो जानी है, तो सब डबल डबल हो गई, तो टू का मल्टीप्लाई हो गया यहाँ पे आके बाहर। अब इसे आप इधर से देखिए, इधर से देखिए तो one square two square three square theta minus one square theta square, तो इस ये आपको पता होगा one is, one square plus two square plus three square plus up to plus N square, इसका सम कितना होता है, इसका सम होता है, इसका सम होता है N N plus one two N plus one by six. तो ऐसे ही इसका क्या हो जाएगा, one square two square theta square पे ख़त्म हो रहा है, तो इसका क्या हो जाएगा, theta theta plus one two theta plus one upon six. Okay, अब ये टू थीटा प्लस वन से two theta plus one cancel हो गया और टू से सिक्स चला गया तीन बार, तो ये कितना आ गया, theta theta plus one by three. Okay, अब मैंने क्या बताया था कि एक्सपेक्टेशन एक्स को तो ये तो जीरो क्या, तो ये तो हो नहीं रहा था, एक्सपेक्टेशन एक्स स्क्वायर जितना आएगा उसे किसके इक्वल रख देंगे, summation X I square upon N के। तो एक्सपेक्टेशन एक्स स्क्वायर अपना आया है theta theta plus one upon three, तो theta theta plus one upon three, इसको किसके इक्वल रख दूं मैं, summation X I square upon N के। अब आप ज़रा numerical पे ध्यान दीजिए, numerical में क्या था, numerical में जो एक्स आई की वैल्यू आप वीडियो में पीछे जाके देखिएगा, एक्स वन की वैल्यू दे रखी थी आपको माइनस टू, एक्स टू की वैल्यू दे रखी थी आपको वन और एक्स थ्री की वैल्यू आपको दे रखी थी माइनस वन। तो ये हो जाएगा theta theta plus one upon three is equals to summation, summation को हटाइए, X one square plus X two square plus X three square, तीन ही वैल्यू है एक्स की, अपॉन थ्री। ओके, तो एक्स वन यानी कि माइनस के टू, माइनस के टू का स्क्वायर फोर, फिर one plus one upon three, सिक्स अपॉन थ्री, तो ये कितना आ गया आपका सॉल्व होकर टू। और इधर क्या चल रहा है, इधर थीटा का अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये क्या हो गया theta square plus theta upon three, तो ये हो गया theta square plus theta upon का थ्री टू में चला जाएगा, इधर टू में मल्टीप्लाई तो सिक्स, तो theta square plus theta minus six is equals to zero. Okay, तो फैक्टर कर लीजिए आप, तो इसके फैक्टर आएंगे theta minus, minus three into two, theta plus three और थीटा माइनस टू, ये तो फैक्टर है normal, is equals to zero. तो थीटा की एक वैल्यू तो माइनस के थ्री आई और एक वैल्यू आई थीटा की प्लस के टू। अब क्वेश्चन में ही आप ध्यान दीजिए, क्वेश्चन में लिखा हुआ था theta belongs to some kind of parametric space and that parametric space belongs to the values one two, इस तरीके से। तो इस लाइन का क्या मतलब था, इस लाइन का मतलब था कि जो थीटा की वैल्यू है वो पॉजिटिव है, तो यानी कि नेगेटिव थ्री एलिजिबल नहीं है, आंसर के लिए एलिजिबल कौन है, टू, तो theta is equals to two. तो चार ऑप्शन थे जिसमें से theta is equals to two यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर है। ओके, I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। और आपको कोई और IIT JAM का या गेट का कोई numerical आपको इस तरीके का हो जो आपको पूछना हो तो आप कमेंट सेक्शन में उसको मेंशन कीजिएगा। I will try my best to solve such kind of questions. और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इनको अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you.